ज़रूरी नहीं कि रोशनी चिरागों से ही हो, बेटियां भी घर में उजाले करती हैं। आज हमारे साथ एक ऐसी ही बेटी है जिसने अपने संस्थान, अपने माँ बाप, पूरे परिवार, गांव, समाज का नाम रोशन किया है। नाम है Nudrat Fatima. Nudrat Fatima Sityog institute of technology में बीटेक फर्स्ट ईयर की छात्रा हैं और इन्होंने Csc ब्रांच फर्स्ट ईयर में राज्य का दूसरा स्थान प्राप्त किया है। नुदरत, बहुत बहुत स्वागत है आपका SITYOG NEWS में। नुदरत, कई सारे छात्र छात्राओं ने परीक्षा में भाग लिया, आप भी शामिल हुई, आप सेकंड topper हैं, कैसे तैयारी की आपने?
सर, पढ़ाई के वक्त इंसान को कंसिस्टेंस रहना चाहिए। अगर आप कोई भी कुछ भी पढ़ रहे हैं तो उसको अच्छे से अच्छे से पढ़ना चाहिए ताकि जो भी एग्ज़ाम में पूछा जा रहा है उसका आप जवाब दे सकें। तो सर, इससे मतलब सितयोग के जो भी टीचर्स हैं उनका भी बहुत ज़्यादा योगदान है इसमें। जैसे वैभव सर हम लोग को वर्कशॉप पढ़ाते थे फर्स्ट ईयर में, वो उन्होंने हम लोग पे बहुत मेहनत की, हम लोग को बहुत ज़्यादा देखा। और अ, और भी बहुत सारा रीज़न होता है, गार्जियन का बहुत ज़्यादा हेल्प रहा है सर, कि कभी भी अगर डीमोटिवेट होना होते थे तो वो मोटिवेट करते थे हमेशा। उसके बाद
अब आप सेकंड topper आ गई हैं, ये पहला ईयर का एग्ज़ाम था, ओवरऑल में आपने अच्छा स्कोर किया है, अच्छे मार्क्स आए हैं आपके। आगे की तैयारी आपको कैसे करनी है अब?
सर, इसी तरीके से जैसे फर्स्ट ईयर में किया है मैंने, उसी तरीके से सेकंड ईयर का भी कोशिश करूँगी और हेल्प लूँगी टीचर्स।
कई सारे स्टूडेंट्स होते हैं जो अच्छे मार्क्स नहीं आते हैं, अच्छे रिजल्ट नहीं आते हैं, तो कहीं ना कहीं दोष संस्थान को देते हैं। उनका कहना होता है कि संस्थान में अच्छे से पढ़ाई नहीं हुई, शिक्षकों ने अच्छा ध्यान नहीं दिया, या परिवार के तरफ से जो सपोर्ट मिलना चाहिए, जो सहयोग मिलना चाहिए वो नहीं मिला है, ऐसे में हमारा रिजल्ट ख़राब हो गया। वैसे लोगों के लिए आप क्या कहिएगा?
सर, दोष देने से नहीं होता है, खुद को मेहनत, खुद से मेहनत करनी चाहिए। पेरेंट्स आखिर आपको अगर आपका नाम लिखा दिए हैं तो नाम लिखा दिए, पढ़ा रहे हैं तो आपको मेहनत करेंगे तब ना आप पढ़िएगा। अब ऐसे थोड़ी होता है कि आप नाम लिखा दिए फिर उसके बाद अगर आपका अच्छा रिज़ल्ट नहीं आया तो आप पेरेंट्स को दोष दे रहे हैं या टीचर्स को दोष दे रहे हैं।
आपका रिजल्ट जो है वो भी एक बार रुक गया था, तो वो कैसे आया और संस्थान की तरफ से कितना सहयोग मिला आपको?
सर, फर्स्ट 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 ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर में मेरा रिज़ल्ट पेंडिंग हो गया था, तो फिर मेरे गार्जियन और सितयोग के सारे टीचर्स बहुत ज़्यादा परेशान हुए। जा जा के यूनिवर्सिटी में उन्होंने बोला कि मेरी बच्ची मतलब पढ़ने में तेज़ है, उसका रिज़ल्ट नहीं आया है। तो फिर उन लोगों ने भी इस बात को ये किया, तो उन्होंने फिर रिज़ल्ट दिया, अपडेट किया।
एक चीज़ और आपसे अंतिम सवाल कि अगर ऐसे रिजल्ट्स आते हैं तो कितनी खुशी महसूस होती है अंदर से और हौसला जो है वो कितना बढ़ता है?
सर सबसे पहले तो माँ बाप को देख के, अपने घर वाले लोगों को देख के, फिर टीचर्स जो मेहनत करते हैं हम लोगों पे, उन लोगों की खुशी देख के ही खुश हो जाते हैं हम लोग। और फिर बस यही सर। और
आपकी नज़र में सीतयोग इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ये एक छोटा सा शहर है Aurangabad, और ऐसे जगह पर संचालित हो रहा है यह कॉलेज, और वैसे में सेकंड स्टेट topper देना सीतयोग जैसे संस्थान के लिए, आप क्या मानते हैं?
सर ये बहुत अच्छी बात है कि मतलब छोटे से शहर Aurangabad में इन्होंने सितयोग इंजीनियरिंग कॉलेज खोला है। ये बहुत सारे बच्चों को मतलब एक प्रोत्साहित करता है कि आप यहाँ पढ़ सकते हैं, आप भी कर सकते हैं, कुछ अचीव कर सकते हैं। तो ये बहुत खुशी की बात है सर कि Aurangabad जैसे छोटे छोटे शहर में ये सितयोग इंस्टीट्यूट खुला है। Thank you sir.
तो ये थे Nudrat Fatima. Nudrat Fatima second state topper हैं Csc branch first year में। इनका कहना है कि खुद में लगन होनी चाहिए, खुद में इच्छा होनी चाहिए, इच्छा शक्ति होनी चाहिए, तो आप हर उस चीज़ को अचीव कर सकते हैं जिसकी आप उम्मीद करते हैं, जो आप पाना चाहते हैं। फ़िलहाल के लिए इतना ही, देखते रहिए SITYOG NEWS।